श्रोताओं, पेरेंटिंग यानी पालन पोषण माता पिता और बच्चों सभी के लिए महत्वपूर्ण होता है। माता पिता जिस तरह का व्यवहार करते हैं, जो अनुशासन सिखाते हैं या जो माहौल देते हैं, उसी का असर बच्चे पर जीवन भर रहता है। पिछली बार हमने चर्चा की थी हरिपाल पिलानिया जी से आठ साल के बच्चों की पेरेंटिंग के विषय में। आज हम बात करेंगे आठ से बारह वर्ष के बच्चों की पेरेंटिंग की। तो हरिपाल जी, सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
Thank you ma'am.
हम सबसे पहले यही जानना चाहते हैं कि आठ से बारह साल के जो बच्चे होते हैं उनमें और कौन-कौन सी हैबिट्स हैं ऐसी जो इस उम्र में डेवलप होती हैं और हमें उनकी तरफ ध्यान देना चाहिए?
सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि ये अपने आप होमवर्क करने का जो बच्चे का हैबिट है ये बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म हम्म।
मैं अक्सर देखता हूँ कि पाँचवीं क्लास तक के आजकल ज़्यादातर मम्मियाँ पाँचवीं क्लास तक बच्चे को होमवर्क करा करा के एक तरह से डिपेंडेंट बना देती हैं।
हम्म।
तो बच्चे के इंडिपेंडेंट होने की सबसे इम्पोर्टेंट फेस है ये। अब बच्चा होमवर्क जब करता है घर आके, कुछ उसको नहीं आता होगा, कुछ उसको समझ में नहीं आया। अच्छा, एक और चीज़, होमवर्क जो है क्लास वर्क का रिपीटेशन है।
जी।
एक्चुअल तो नया कुछ भी नहीं होता, कोई नया कॉन्सेप्ट है, कोई नया चैप्टर उसमें नहीं करना है, उसको रिपीट है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो जो मम्मियाँ होमवर्क में हेल्प करती हैं वो बच्चों को कमज़ोर बना रही हैं। तो मेरा एक ये स्ट्रॉन्ग सजेशन है कि होमवर्क में मम्मियाँ बच्चों की बिल्कुल हेल्प करनी बंद कर दें, चाहे वो सेकंड क्लास का बच्चा है या फर्स्ट का है या थर्ड का है या इवन टेंथ ग्रेड का है। दूसरी चीज़, जो मम्मियाँ होमवर्क में हेल्प करती हैं और ज़्यादा हेल्प करती हैं, एक तो बच्चा कमज़ोर तैयार हो रहा है, डिपेंडेंट, दूसरा बच्चा वो क्लास डिसिप्लिन के लिए भी एक तरह से नुकसानदायक है, क्योंकि उसको पता है या तो मम्मी एडवांस में भी करा देती हैं कोई चैप्टर, अगला चैप्टर, वो जब टीचर पढ़ाती हैं तो बच्चा ज़्यादा ध्यान से सुनता नहीं है और डिसिप्लिन पार्ट पे और वो डिस्टर्ब करता है, तंग करता है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो एक तो होमवर्क का हो गया। अच्छा, दूसरी चीज़, यदि बच्चा किसी दिन होमवर्क नहीं करता है या आधा उसने गलत ठीक किया है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, होमवर्क पेरेंट्स का ऑब्लिगेशन नहीं है, उसका अपना ऑब्लिगेशन है, तो उसमें हमें हेल्प नहीं करनी चाहिए।
हम्म हम्म।
दूसरी चीज़, बच्चा अपने आप बैग पैक करता है अपना, उसको ये आदत उसकी होनी चाहिए, अपने आप अपनी चीज़ों को खेल के, मैंने देखा है कई बच्चे खेल के और सारे टॉयज़ गेम ऐसे फेंक के और चले जाते हैं, मम्मियाँ समेटती रहती हैं।
हम्म हम्म।
तो इस फेस में बच्चे को आप यदि वो अपने आप नहीं करता है तो शुरू शुरू में बच्चे के साथ आप उसको मिलके पैक कराएं गेम, सारे जो टॉयज़ बिखरे पड़े हैं, और फिर धीरे धीरे बच्चे अपने आप करने लगे।
अपने आप अपने कपड़े पहनने लगे बच्चा, अपना स्कूल यूनिफॉर्म है या घर के कपड़े उसने चेंज करने हैं, जूते कहाँ रखने हैं, जुराब कहाँ रखनी है, अपने आप उसको ब्रश करना है, मम्मी पुश करती रहती हैं ब्रश कर लो, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
बट यहाँ पे बच्चे को यदि आप जेंटली प्यार से बताते हैं कि आपको सुबह उठ के ब्रश करना है और मम्मी रोज़ याद नहीं दिलाएगी आपको, तो उसकी एक हैबिट हो जाएगी और वो बच्चा कर लेगा।
हम्म हम्म।
एक और चीज़ है जो बहुत इग्नोर्ड है, मैं समझता हूँ आज जो बड़े लोग हैं काफ़ी सारे फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा, शायद सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा मोटापे जैसी चीज़ से जूझ रहे हैं, ओवर वेट, वेट मैनेजमेंट, इतने सारे।
बिल्कुल बिल्कुल, आम समस्या है ये।
तो यदि बच्चे को इस फेस में आठ से बारह या बारह से नीचे पाँच साल के बच्चे को भी कि हर बाइट आपको फिफ्टी टाइम्स च्यू करनी है, जल्दबाजी में जल्दी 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 एक बहुत ख़राब चीज़ है।
हम्म।
बच्चा यदि पचास बार बाइट अपने चबा के खाने की आदत इस उम्र में डाल लेगा तो ज़िंदगी भर उसको वेट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
इस उम्र में स्किल डेवलपमेंट भी शुरू हो जाता है बच्चों में कि आठ साल नौ साल के, के बच्चों में ये पता चल जाता है कि भाई इसका कहाँ झुकाव है। तो कई बार देखा है कि पेरेंट्स फोर्सफुली उन्हें मना करते हैं कि नहीं, खेल में अगर किसी का इंटरेस्ट है या ड्राइंग में है तो उसको दबा देते हैं कि नहीं, इससे कुछ नहीं होने वाला, पढ़ाई करनी है।
हाँ, कुछ पेरेंट्स थोड़े से फियरफुल हैं अपने बच्चे की लाइफ को लेके, उनके करियर को लेके, क्या करेंगे नहीं करेंगे, और वो फियर फिर उसकी बच्चे के साथ डे टू डे डीलिंग में रिफ्लेक्ट होता है।
तो वो चीज़ें कहाँ तक सही हैं? जी।
तो इस उम्र में मैं समझता हूँ बच्चे को सारी चीज़ें ट्राई करनी चाहिए। गेम्स की जैसे आपने बात की तो आउटडोर गेम्स जितने भी हैं, जो भी उसके आसपास अवेलेबल हैं, रिसोर्सेज हैं, उसको ट्राई करना चाहिए।
हम्म।
कोई ड्राइंग में बच्चा इंटरेस्ट ले रहा है तो उसके लिए वो मटेरियल आपको प्रोवाइड करना चाहिए। एक और चीज़ इसमें है बहुत अच्छी जो स्किल डेवलपमेंट का है, जो रीडिंग हैबिट है, रीडिंग स्किल्स हैं, वो इस एज में ही डेवलप होती हैं।
जी।
तो कुछ ऐसा रीजनेबल ठीक ठाक पैसा, हज़ार दो हज़ार रुपये महीने का आपको बजट अपने बच्चों के लिए इस उम्र में ज़रूर रखना चाहिए, जिसमें उनके लिए स्टोरी बुक्स आ जाएं, एजुकेशनल गेम्स हों वो हों। और जब बच्चा एक स्टोरी पढ़ता है तो उसमें उसकी लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है, उसके अलावा उसकी वोकेबलरी डेवलप होती है, और वो पूरी दुनिया ट्रैवल करता है अपने घर में बैठ के, उसकी क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन भी उससे डेवलप होती है।
हम्म हम्म।
और इस फेस में यदि पॉसिबल हो तो कुछ टाइम पेरेंट्स को साथ बैठ के उनकी स्टोरी बुक्स वगैरह ज़रूर पढ़नी चाहिए। तो पढ़ना उसके लिए एक मज़ेदार चीज़ हो जाएगी, बर्डन नहीं होगा कभी भी।
जी जी। बिल्कुल, आजकल के बच्चों में वैसे भी किताबें पढ़ने की जो आदतें हैं वो छूटती जा रही हैं।
तो ये एक आदत डेवलप होना बहुत ज़रूरी है।
हाँ। और यदि पॉसिबल हो तो मैं एक और चीज़ में ऐड करना चाहूँगा।
जी।
पेरेंट्स को भी कुछ पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा, जितने भी बिजी हों वो वीकली बेसिस पे कम से कम मैं समझता हूँ कि चार घंटे पेरेंट्स को कुछ अच्छा पढ़ना चाहिए।
हम्म।
फिर उनको बच्चों को पढ़ने के लिए नहीं बोलना पड़ेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। बोलना नहीं पड़ेगा। ये तो सही बात है कि जब बच्चे पेरेंट्स को जो काम करता देखते हैं ना, वो अडॉप्ट कर लेते हैं बहुत आसानी से। तो अगर आपको उनको कुछ सिखाना है तो पहले आप खुद करना सीख लीजिए, तो उनको सिखाना ही नहीं पड़ेगा।
बिल्कुल। जी।
ये सबसे आसान तरीका है। सर, अक्सर क्या होता है कि माँ-बाप जब बच्चों को कुछ बोलते हैं करने के लिए तो वो मना कर देते हैं या उन्हें डर होता है कि ये नहीं करेंगे, तो उस काम के लालच में वो उनको ब्राइब देने की कोशिश करते हैं। ये कहाँ तक ठीक है?
जब ब्राइब वर्ड आपने यूज़ किया तो अपने आप में कितना खतरनाक है आपको दिख रहा है ये।
जी।
जो बच्चे की अपने काम हैं उसके लिए यदि आप ब्राइब दे रहे हैं तो बहुत ही ख़राब चीज़ है।
हम्म, हम्म।
बल्कि तीन चीज़ें हैं एक्चुअली, एक ब्राइब है, एक रिवार्ड है, एक पनिशमेंट है।
हम्म। हम्म। जी।
पनिशमेंट बहुत ही ख़राब चीज़ है। बच्चा कोई भी चीज़ करेगा तो भय में करेगा, होमवर्क कर ले नहीं तो ये कर दूंगी, होमवर्क कर ले नहीं तो ये कर दूंगी, आने दे तेरे पापा को।
हम्म। ज़्यादा डांटने वाले पेरेंट्स में पेरेंट्स जो होते हैं तो बच्चे डर जाते हैं उससे कि जी।
हाँ, तो ये पनिशमेंट की कैटेगरी है। बच्चा कोई भी काम करता है तो भय में करता है।
हम्म।
और मैं समझता हूँ कि इस फेस में बच्चे की पर्सनालिटी को अगले 80-90 साल उसके जीवन के लिए तैयार किया जा रहा है बच्चे को।
सही बात है।
यदि वो भय में करेगा तो फिर कभी बड़ा होगा, फिर आगे चल के उसके बाद वो जॉब करेगा या बिजनेस करेगा, कुछ भी करेगा, तो वो अपने आप करने वाला उसमें डेवलप नहीं हो पाएगा।
हम्म। हम्म।
तो इसके बजाय ये हो कि बच्चा कोई भी चीज़, जैसे होमवर्क अपने आप उसने फिनिश कर लिया फॉर एग्जांपल, तो आप उसको अवार्ड के तौर पे या रिवार्ड के तौर पे कुछ देते हैं, चलो आज मेरे बेटे को आइसक्रीम दिला के लाते हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन ये इसलिए नहीं कि होमवर्क किया है, उसने अपने आप किया है।
हम्म, हम्म। वो अप्रिसिएशन के लिए।
और ये भी नहीं कि फिर अगली बार फिर वो होमवर्क करते बोले आइसक्रीम दिलाना है, तो ये भी सही चीज़ नहीं होगी।
हम्म।
तो कभी कभार सरप्राइज गिफ्ट और सरप्राइज अवार्ड बच्चे को आप दे सकते हैं फॉर गुड हैबिट्स, ये ज़्यादा काम करेगी।
जी।
इसमें मैं एक चीज़ सोचता हूँ कि बच्चे को परोस के देने वाला पेरेंट्स का थोड़ा सा आजकल ज़्यादा हो गया है, सब कुछ रेडीमेड, कि मेरे बच्चे को स्ट्रगल ना करना पड़े, जो बहुत अच्छी खबर नहीं है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
तो बच्चा एकेडमिक्स में है, स्ट्रगल करता है कई बार चीज़ों को लेके, उसको समझ में नहीं आती है, वो ज़्यादा एफर्ट्स कर रहा है, ज़्यादा कोशिश कर रहा है, तो उसके एफर्ट्स को अप्रिशिएट करना है। बहुत बार पेरेंट्स क्या होते हैं, जजमेंटल हो जाते हैं, तुम्हें ये भी नहीं आता, तुम्हें ये नहीं आता, इस उम्र में ये आना चाहिए। तो ये आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है एज ए पेरेंट कि आपको एफर्ट्स बढ़ाने हैं, रिजल्ट्स पे अभी फोकस नहीं करना है।
जी।
बच्चा जब एफर्ट्स करता है तो उसको जब जैसी कोई चीज़ समझ में आती है तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, फिर वो ज़्यादा एफर्ट्स करता है, ज़्यादा एफर्ट्स करता है तो ज़्यादा उसको अच्छा लगता है और ये एक साइकिल शुरू हो जाता है।
तो एक तो सेल्फ स्ट्रगल का मैं समझता हूँ कि इस उम्र में बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे को अपने हिस्से का स्ट्रगल करने दें, सब कुछ तैयार करके उसको परोस के ना दें।
जी। हम्म हम्म।
और दूसरी चीज़ मैं जैसे पहले भी हम बात कर चुके हैं, एप्रिसिएशन, जो भी बच्चा कोई अच्छी चीज़ करता है उसको आप एप्रिशिएट करेंगे तो वो बच्चे की पर्सनालिटी में ऐड हो जाएगी। एक यदि पॉसिबल हो तो चेस ज़रूर सिखाएं बच्चों को।
हम्म हम्म।
और बहुत से ऐसे पेरेंट हैं जो हम पेरेंटिंग वर्कशॉप्स करते हैं स्कूल में, उनको हमने इसके लिए मोटिवेट किया। मैंने खुद अपने बच्चों के साथ चेस सीखा, उससे पहले मुझे चेस खेलना नहीं आता था। चेस खेलने से बच्चे में पेशेंस डेवलप होगा, जो बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ स्किल है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
कंसंट्रेशन डेवलप होगी बच्चे की।
हम्म।
दसवीं क्लास में, बारहवीं क्लास में कई पेरेंट्स मिलते हैं, मैं काउंसलिंग भी करता हूँ कि बच्चा है तो बहुत होशियार लेकिन वो टिक के नहीं बैठता, उससे सीटिंग कैपेसिटी उसकी डेवलप ही नहीं हुई।
जी। हम्म हम्म।
जब चेस बोर्ड पे बच्चा एक घंटा दो घंटा लगाने लगेगा तो उसकी सीटिंग कैपेसिटी डेवलप हो जाती है। उसके अलावा बच्चा जो कॉग्निटिव स्किल्स डेवलप होती हैं बच्चे की चेस खेलने से, कॉग्निटिव स्किल्स ये है कि लॉजिकल थिंकिंग।
जी जी।
और मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छा गेम है, पेरेंट्स को बच्चों के साथ खेलना चाहिए, माइंड शार्प होता है।
माइंड शार्प होता है इससे।
एक इस उम्र में आ, मुझे लगता है कि बच्चों को ना डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व ज़रूर करना चाहिए।
जी।
अब डिसीजन मेकिंग क्या है, आज शाम को खाने में क्या बनाएं, जरा सी बात है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो यदि पॉसिबल हो तो बच्चे से उसकी राय लें कि कौन सी सब्जी बनाएंगे, ठीक है, और उसको एक लिस्ट बना के दे दें या वो अपने आप लिख के एक लिस्ट तैयार कर लेगा।
जी।
यदि आप सब्जी मंडी ज़रूर लेके जाएं बच्चों को, वो आप थोड़ा सा पीछे खड़े हो जाएं, बच्चे को अपने आप चीज़ को मोल भाव करने दें।
हम्म। हम्म।
हो सकता है दस पाँच रुपये वो कैलकुलेशन कम कर लेगा, नुकसान कर लेगा, बट उसका जो कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा वो अच्छा।
हम्म। हम्म हम्म। सीखेगा। बिल्कुल।
और जो बच्चा अपनी पसंद की सब्जियां वगैरह खुद खरीद के लाएगा तो फिर उसको कोई सब्जी जैसे उसको पालक नहीं खाना पसंद है, लेकिन वो मार्केट से लेके आ रहा है, उसने खरीदी है आपके साथ जाके, तो मोस्ट लाइकली उसका डिसीजन होगा कि हाँ मुझे फिर वो खानी है, वो उसमें हेल्पफुल रहेगा।
हम्म। मतलब जीवन में जो भी हमारे दैनिक काम होते हैं, जो हम करते हैं, हमें उन्हें भी टाइम टाइम पे करवाना चाहिए, उनका इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए।
हाँ, बच्चों को इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है।
जी।
और एक चीज़ जो मैं हर बार मेरा बड़ा थ्रस्ट रहता है, एम्फेसाइज है इस चीज़ पे, मोबाइल्स और स्क्रीन से बच्चों को जितना पॉसिबल हो बच्चों को दूर रखना चाहिए।
ये तो बहुत बड़ी समस्या है और बहुत ज़रूरी है।
समस्या बस हमने बना ली है लेकिन है नहीं। बहुत से ऐसे घर हैं, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनको मोबाइल नहीं दिया जाता, अच्छा उनको चाहिए भी नहीं, उनकी वो ऐसी आदत ही डेवलप नहीं हुई है।
जी। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल।
डिक्शनरी पेरेंट्स बच्चों के लिए ज़रूर खरीद के दें, चाहे वो हिंदी से इंग्लिश हो या इंग्लिश से इंग्लिश हो।
जी।
और जब भी बच्चा कोई चीज़ पढ़ता है तो आ, कोई डिफ़िकल्ट वर्ड है तो बच्चे को इनकरेज करें। थर्ड का बच्चा डिक्शनरी देखने लग जाता है, थर्ड फोर्थ में, वो अपने आप ढूंढे।
हम्म हम्म।
बच्चा एक वर्ड ढूंढने जब चलता है तो रास्ते में कई वर्ड्स पे वो अटक जाता है, उनके मीनिंग्स भी उसको समझ में आते हैं और उसका एक इंटरेस्ट चाव बन जाता है।
जी।
एक और चीज़ मुझे लगता है ज़रूर मुझे बात करनी चाहिए। कुछ पेरेंट्स जो हैं पुरानी किताबें बच्चों की बेच देते हैं कबाड़ी को, कबाड़ी वाले को या फिर किसी को डोनेट कर देते हैं। तो बच्चों की ओल्ड बुक्स कभी भी आपको बेचनी नहीं चाहिए कि जब बच्चा मान लो अभी फिफ्थ ग्रेड में है, कुछ कॉन्सेप्ट उसके ऐसे थे जैसे मल्टीप्लिकेशन उसने थर्ड में सीखा था, उसको अभी इतना क्लियर नहीं है, लेकिन यदि पेरेंट्स दो साल पुरानी बुक्स उस बच्चे के आगे ऐसी रख दें, अनजाने में सामने रखी है बिना कोई प्लान किए हुए, बच्चा वो पलट के उसके पेज पलटता है, कई बार वो खासतौर से संडे हो तो उसमें घंटों लगा रहता है, अब उसको बहुत मज़ा आता है।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म।
ये चीज़ हम बड़ी क्लासेस के लिए भी रिकमेंड करते हैं।
हम्म हम्म।
आठवीं क्लास का बच्चा है, यदि उसको पाँचवीं छठी की बुक्स सामने उसकी रखी हो, चाहे इंग्लिश की स्टोरीज बुक थी या कुछ भी कंटेंट था, तो वो उसमें कई बार काफ़ी टाइम लगाता है। उससे उस बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे जो पीछे शायद मिस हो गए हों, उसमें वो मज़ा आता है क्योंकि वो उसके लिए ज़्यादा आसान हो जाता है और फिर उसका इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है उसमें।
जी जी। तो हरिपाल जी, आज के इस सेशन में आपने बहुत ही वैल्यूएबल बातें बताई हमारे पेरेंट्स के लिए, हमारे श्रोताओं के लिए। आप आए स्टूडियो में, इतना वक्त दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you ma'am, thank you so much.